हेलो प्रेंड आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही चैनल सामी गार्डन में अध्रक का प्लांट है मैंने इसको दस मैंने पहले लगाया था तो मैंने जैसे मैंने लगाया थे मैंने आप सभी को नहीं दिखाया था तो पहले मैं आपको लगा को दिखाती पहले इस अध्र यह थोड़ा से देखे फुरा लगाया क्या मने काफी अच्छा लगाया देखिए काफी जंगत अख अच्छा मतलब बुर्ध अच्छी हुए तो तैसे लगाती में आपको बतारीं कि दस मैंने पहले मने आपको बीदों बना के नहीं दिखाया तो तो पहले क्या करते हैं इस बनाने आप सब लुए मैं तो इसके बाद क्या करना है इसे में होलकरना है इस दिखता ठीक है यह दिखिए एक तो इसको क्या करना करला है कि इसको इतना डरा टॉ다가 जब को पानी देना है तो पानी इसके उपर से भी चैट ना यह को यह घ़र Ha When are you पानी देना है पानी आपको यह जो नाली बनी होई एक आपको पानी दर देना है इसे आरे यह जो क्या निय quelqu'i अब मैं इसकी खुदाई करके बखाऊंगी कि इसमें चोटी सी क्यारी में कितना अध्रक निकला हुआ है तो चलिए अध्रक निकालने से पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए मेरे सब्सक्राइबर बहुत कम है तो मेरे मोटिवेशन बढ़ अब इस अध्रक को लगाना निकालना स्टार्ट करते हैं कि अध्रक निकालना चाहिए क्योंकि ठंडग में इसकी पत्तियां सूक जाती है तो इसका मतलब अध्रक अच्छे ऐसा ग्रोथ हो गया है अभी देखे हैं एं Hadi पी इसकी तप्तियां सुलक गरी हैं मैं कि विंसाल क निकाल लिखाँगी कि आ हुगि इस अद्रत के प्लांट है आध्रय के प्लांट जैसा ही एलाइचिक प्लांट होता है यह कि आपी नहीं होती है तुम एस छोटी सी क्यारी में तो आप देगा सकते हैं यह लुक्षिया हुट है एक पुदिना भी हो ste bak जीन यह लगा देखा था आपको फिर दोबारा लगाने ज़रत नहीं है अधरक से शरीर में इनर्जी मिलता है अधरक का इस्तेवाल जी मचलाना, उल्टी, गैस, पेट फुलना, पेट फुलने की समश्चा में रहा देता है अद्रक प्रमुक जड़ी बूटी में आता है अद्रक से चाय बनाएए और अद्रक की चाय पीजे वो भी खाशी जुखा में बहुत फायदे मंद होता है अद्रक में कार्बड हाड़ेज भरपूर होता है या कमजोरी को दूर करने भी फैदा करता है अद्रक से मोटापा में भी कम होता है अद्रक को गुड़ के साथ खाने से आँखों को फायदा होता है अद्रक का इस्तमार ठंडी में खूप करना चाहिए तो अगर वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक कीजेगा, सब्सक्राइब कीजेगा, प्लीज मेने चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, मुझे आगे बढ़ाए और मुझे मोटिवेशन लिजे, इस वीडियो में जो भी कमिया हैं आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, और अच्छाई हैं भी जो भी कमेंट करके जरूर बताएं, तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें, थैंक्यू,